नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे। Welcome to my new vlog. तो जी शाम के बज गए हैं छः, छः बज के पाँच मिनट होगी और अब मैं बनाऊंगी खाना। और खाना बनाना है मुझे पूरी फैमिली का, क्योंकि आपको मैं बता देती हूँ इंदु को जाना है आज रात को, उनकी ट्रेन है, वे जाएंगे। उसने बताया भी होगा आपको वीडियो में, बताया हुआ कि जाना है और कहाँ जाना है वो आके वही बताएगी, अभी तक आई नहीं। बच्चे तो पीहू और रूही तो कल से ही आई है, कल ये रही दोनों। और कृष्णा सुबह आया था लेकिन अभी वो उधर चला गया है, लेकिन वे नहीं, इंदु नहीं आई अभी तक। वो अपनी पैकिंग वगैरह में लग रही होगी और काम भी बहुत सारा होता है जब कहीं जाना हो ना तो घर में इतना काम फैल जाता है बहुत ज़्यादा, तो वो उसी में लगी हुई होगी, आने वाली होगी, अभी आई नहीं। तो कह तो रही थी कि आ जाऊंगी थोड़ी देर में, तो तब तक वो आएगी, मैं बना देती हूँ खाना। और पीयू रूही का जो कुछ सामान उनका आ गया ये रखा सारा, इनमें जो रूही पीयू मेरे पास ही रुकेंगी और कृष्णा इंदु और भैया तीनों जाएंगे। तो वे कहाँ जाएंगे, जब वे आ जाएंगे तभी मैं <laughs> वे ही बताएंगे कि उन्हें कहाँ जाना है। और बस ये सामान आ गया, ये अभी तो रख दिया मैंने ऐसे ही, कल सेट कर दूंगी इनका सामान जहाँ मुझे रखना, क्योंकि अभी तो लेट होगी और खाना बनाना मुझे। और फिर खाना भी है भाई, जब सबका बनाते हैं तो थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता ही है। और बाबूजी देख लो अपने <laughs> अपने लुक में है पूरे कंबल में।
गांव वालों का तो नहीं पूरा फटे है, जानते रहे।
ठंड क्या थोड़ी हो रही, फिर बहुत ठंड हो रही, बहुत ज़्यादा सर्दी है।
सर्दी बहुत है, बच्चे भी काफी कपड़े पहन रखे हैं, लेकिन।
अरे देख ले हम कितने ही पहन लो। अरे ये बच्चे ये देखो कितनी बार कह लिया बेटे कैप पहन ले, और चप्पल तो पैर में कोई सी की नहीं मिलने की, देख लो है ना। सुबह से चप्पल आज पहनी कोई सी ने, कोई जरूरत ही नहीं बस। तो बस मैं अब बनाऊंगी खाना जी, और खाने में देखती हूँ क्या बनाना, अभी पूछूंगी इनसे। और अभी वे आ जाएंगे इंदु और भी, इंदु कृष्णा और भैया। कृष्णा तो अभी गया था थोड़ी देर पहले, सुबह से तो यहीं था, आ गया था सुबह ही, लेकिन वो काफ़ी लेट हो गया था और उसे भूख वगैरह भी लग रही होगी, तो फिर कहने लगा कि मम्मा पास जाना, तो उसको कन्हैया छोड़ ही आया था उधर ही। तो अब आ जाएगा, जब आएगा तो मैं उनसे आपको मिलवाऊंगी। तो जी मुझे बनाना है खाना और मैं लगी हूँ अपने काम पर। और यहाँ मैं बनाऊँगी आलू टमाटर की सब्ज़ी सिंपल सी। तो मैंने आलू काट लिए, मैं इनको पूछ भी रही थी कि क्या बनाऊँ बता दो, तो ये कहने लगे सिंपल से आलू ही बना ले, तो मैंने वो ही काट लिया। और यहाँ लगा दूँगी बस अब तड़का। तड़के के लिए मैंने ले लिया है तेल, तेल में जीरा धनिया भून लिया डाल के, और फिर डाल लिया है प्याज। प्याज को भी अच्छे से कलर चेंज होने तक भून लिया, फिर डाल दिया उसमें टमाटर और हरी मिर्च। और टमाटर डालने के बाद फिर डाल दिए हैं मसाले, नमक, मिर्च और हल्दी और धनिया पाउडर। और ज़्यादा मसाले नहीं डाले, बिल्कुल सिंपल सी बनाई है। तो यहाँ बस टमाटर को अच्छे से भून देंगे। भूनने के बाद बस फिर मैंने उनमें चमचा मार दिया जिससे वो अच्छे से फूट जाए। और चमचा मारने के बाद बस फिर अब डाल दूँगी उसमें आलू। और थोड़ी ज़्यादा सी सब्ज़ी बनानी थी मुझे, क्योंकि पूरी फैमिली का ही खाना बनाना था, तो फिर मैंने सोचा चलो ज़्यादा सी बना देती हूँ और जब सब मिल के खाते हैं तो थोड़ी थोड़ी भी लगती है, मतलब ज़्यादा ही लगती है। अब सब तो आठ दस बंदे हो जाते हैं तो थोड़ी सब्ज़ी ज़्यादा ही लगती है। तो यहाँ मैंने बना दी, बस आलू डाल के भून दिए हैं टमाटर में और फिर पानी डाल दिया जितना भी हमें ज़रूरत है उसी के हिसाब से, और बस कुकर कर दिया है बंद। और जब तक सब्ज़ी बनेगी फिर मैंने आटा भी बना के रख दिया साथ साथ ही, क्योंकि आटा भी थोड़ी देर रेस्ट पे रहता है तो तभी अच्छी रोटी बनती है उसकी। तो यहाँ मैं आटा भी बनाने लगी हूँ, तो दोनों चीज़ें बननी बन गई है मेरी। आटा बना दिया, सब्जी भी बनने बन गई है। और बस फिर मैंने काट दिए है सलाद, और सलाद में मैं ज़्यादा कुछ नहीं काटूंगी, गाजर और प्याज ही काटूंगी। और गाजर मैं इसलिए काट रही हूँ क्योंकि बच्चे गाजर खाते हैं, तीनों ही बच्चे, पीयू भी, रूही भी और ईशू भी, तीनों गाजर पसंद करते हैं खाना। तो मैंने सोचा चलो गाजर तो अच्छी होती है और मैं काट के भी दे देती हूँ। वैसे तो ये परेशान रहती है, मम्मा काट दो काट दो, या और कुछ तो ये खाती नहीं सलाद में प्याज वगैरह, तो मैंने गाजर ही काट दी तो ये खा लेंगी। और प्याज भी काट दी थी, जिसे जो खाना है तो खा लेंगे। तो मैंने सलाद काट के कर दी तैयार, और तब तक ये सब्जी भी हमारी बन के होगी तैयार। देखने से ही लग रहा था अच्छी बन रही सब्जी।
तो जी सब्जी मैंने बना दी और अब बनाती हूँ रोटी। और मैं तो अभी आए नहीं, साढ़े सात बज गए और बच्चों को लग रही भूख, बच्चे परेशान हो रहे हैं, तो मैं ही नहीं दे देती हूँ बना के, उनकी बना के रख दूंगी, जब आवेंगे जब खा लेंगे, क्योंकि लेट हो रहे हैं, ठंड भी बहुत ज़्यादा हो रही है। बच्चों को मैं खाना खिला के बिस्तर में बिठा दूँगी।
तो बस फिर मैं रोटी बनाने लगी हूँ, क्योंकि मैं तो आए नहीं थे, तो मैं ये बच्चे मांग रहे थे खाना कि मम्मा भूख लग रही, तो ये कहने लगे कि यहाँ जो है उनको दे दे, उनके लिए बाद में बना देना। तो यहाँ बस मैं बना रही हूँ रोटी, और गुड्डू ने लगा दिया है सबका खाना, तो वो दे देगी साथ साथ और मैं लगाती जाऊँगी। और उनको फ़ोन भी किया था फिर जब खा रहे थे कि पहले किया था तो बोल रहे थे कि थोड़ी देर में आएंगे, लेट हो गए, मैं पता नहीं किस काम में लगे हुए होंगे। तो यहाँ पे बस फिर जो यहाँ पे थे सबको दे दिया गुड्डू ने खाना, मैं बनाती रही तो सबने खा लिया है खाना, बच्चों ने भी और कन्हैया ने भी और फिर इसके पापा ने भी।
तो जी सबने खाना खा लिया, ये भी खाने लग रहे, बस हो गया इनका भी, और मैं भी खा लेती हूँ। और उनकी रख दी मैंने बना के दोनों की, नीरज भैया की भी और इंदू की भी। और बज गए हैं आठ, और जब आएंगे खा लेंगे, क्योंकि भूख लग रही है और ठंड भी बहुत ज़्यादा हो रही है। मैं तो बच्चों को लेकर फिर बैठूंगी, और वे अभी तक आए नहीं, पता नहीं बिजी हो रहे शायद ज़्यादा ही। और आज की बात होगी, सवेरे तक कह रहे आने लग रहे आने लग रहे, अब तक तो आए नहीं।
तो फिर मैंने भी खा लिया खाना, गुड्डू ने भी खा लिया, तो आ गई हूँ फिर से वापस मैं रसोई में ही, और जो काम है वो फिर मैंने कर लिया। और यहाँ ये अभी तक भी नहीं आए थे, लगभग साढ़े आठ बज गए थे। तो फिर फ़ोन किया था इसके पापा ने कि आ जाओ खाना खा लो, तो फिर उन्होंने बोल दिया कि हमने तो खा लिया और बना लिया यहीं पे ही, और मुझे नहीं पता था कि वे बना रहे हैं। मैंने सोचा चलो यहीं खा लेंगे सब, जब जाना है तो फिर मैंने बना भी दिया था, बल्कि मैंने दोपहर भी बनाया था उनका खाना, दोपहर में भी नहीं आए थे दोनों ही।
और बच्चे तो बल्कि यहीं थे तीनों, दोपहर में तो कृष्णा भी आई था, शाम को ही गया था और फिर शाम को वे भी नहीं आए। तो जब इन्होंने फ़ोन करा, पूछा कि भाई आ जाओ खाना खा लो, इतनी लेट होगी, तो वे कहने लगे कि हमने तो बना लिया और खा लिया। तो खैर भाई अपनी मर्ज़ी है, जैसा भी <laughs> उनको ठीक लगा उन्होंने कर लिया। तो यहाँ बस फिर मुझे और काम करना था तो मैं आ गई थी किचन में। किचन में आने के बाद फिर मैंने जो बर्तन वगैरह थे मेरे, मैंने वो सारे साफ़ कर लिए, धो दिए। और बस फिर मैं जो छोटे मोटे काम थे सुबह के वो भी मैंने कर लिए हैं, क्योंकि बच्चों को सुबह स्कूल जाना है और सुबह के टाइम काफ़ी काम फैल जाता है। और बहुत सारे काम ऐसे होते हैं जो मैं रात को ही करके लेटती हूँ, जैसा मतलब बच्चों के टिफ़िन वगैरह धो के रखना, तैयार करना, बोतल वगैरह, क्योंकि सुबह ही सुबह एक तो ठंड ज़्यादा होती है, अब ज़्यादा सुबह उठा नहीं जाता। तो बस खैर बर्तन वगैरह मेरे हो गए हैं, अब जो छोटे मोटे काम थे मैं करूँगी। यहाँ देखिए मैंने गर्म पानी कर लिया और अब सर्दी इतनी हो रही कि ठंडा पानी बिल्कुल नहीं पिया जाता, तो गर्म ही पीते हैं। और मैंने वैसे तो दिन में तो जैसा साथ साथ भी करते रहते हैं, ये बोतल है पानी की गर्म, ये मैं भर के भी रख देती हूँ, लेकिन ये मैंने रात के लिए रख दी क्योंकि किसी को भी प्यास लगती है तो इसमें से ही पी लेते हैं। तो यहाँ पानी रख दिया मैंने गर्म करके बोतल भर के, और फिर अब जमा दूंगी दही सुबह के लिए। तो एक लोटा दही मैं डेली जमाती हूँ, एक मतलब एक दिन दो लोटे हैं मेरे पास, एक दिन उस लोटे में जमा देती हूँ, एक दिन उसमें। तो यहाँ एक लोटा दही जमाऊंगी। ये देखिए आप पूछते हैं कि दीदी दही कैसे जमाते हो, तो मैंने दूध को थोड़ा तेज़ ही गर्म किया है क्योंकि सर्दी बहुत ज़्यादा है, और उसमें लगभग आधा चम्मच के लगभग मैंने डाली है दही, और दही को अच्छे से घुमा लिया और ढक दिया है फिर दूध को। और इस लोटे को मैं रख दूंगी आटे के बर्तन में, जिसमें हम आटा रखते हैं उसमें ही रख देंगे, क्योंकि आटे में अच्छे से जम जाती है। अगर बाहर रखेंगे तो अब ठंडा मौसम होता है तो इतने अच्छे से दही नहीं जमती, तो मैं आटे में ही रख देती हूँ और बहुत अच्छी जमती है दही। तो थोड़ा सा बस हमें ध्यान ये रखना कि दूध हमारा थोड़ा सा गर्म होना चाहिए। अब सर्दियों में तो हल्का सा ही जमन दे दो और ठंडा सा दूध हो तो तभी, सॉरी गर्मियों में तो जम जाती है, लेकिन अब सर्दियों में हमें थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ता है और बहुत अच्छी जमती है। आप एक आध बार जमाओगे तो जम जाएगी, देखना आप ऐसे ही करना। तो यहाँ बस दही जमाने के बाद फिर मैंने बच्चों के लिए कर दिया है दूध, क्योंकि जो काम था मेरा वो तो मुझे करना ही था, और ये तो करना था क्या, रोज़ का ही काम होता है बच्चों को दूध देना। और रात के टाइम हम सब मतलब सभी दूध पीते हैं, दिन में तो चाय पियो ना पियो, सुबह को तो बल्कि ईसू ही पीती है दूध, कभी कभी इसके पापा ले लेते हैं, लेकिन रात को हम सब दूध पीते हैं। तो यहाँ मैंने सबके लिए कर दिया है और इसके पापा के लिए कर रही हूँ शक्कर का दूध, और सबके लिए करूँगी चीनी का। तो बस सबके लिए मैंने कर दिया दूध, बच्चों का भी, अपना भी, इसके पापा का भी, कन्हैया का भी। तो अब सबको दे दूँगी बस फटाफट से।
तो सबका लगा लिया जितने भी हम सदस्य हैं। और बच्चों का जो दूध है, ईशू का, रूही का और पीयू का, तीनों का डाल लिया है बोनवीटा, क्योंकि तीनों बोनवीटा का ही दूध पीती हैं। और गुड्डू भी पहले पीती थी, अब नहीं पीती। अब तो उसने लगभग एक साल हो गए छोड़ दिया बोनवीटा डालना, वरना पहले वो भी अब तक बोनवीटे का ही पीती थी। तो अब मैं दे के आती हूँ बस सबको। और बच्चे लगे हुए देखो मैंने इनको खिला के और बिस्तर में बिठा दिया था, लेकिन फिर से देख लो। और यहाँ मैंने पहले दे दिया है दोनों कान्हा जी को दूध, क्योंकि कान्हा जी भी बड़े वाले भी इधर ही आए हुए हैं, ले आगे थे दिन में ही। और फिर उसके बाद दे दिया है तीनों बच्चों को दूध।
शक्कर वाला
आपका स्पेशल शक्कर का।
Thank you thank you.
ये कन्हैया का गिलास। इसमें क्या होगा तेरे कंप्यूटर में?
चल ही नहीं रहा।
दूध चल नहीं रहा और क्या हो गया?
बंद हो गया अपने आप ही बंद।
तो मेरा जो काम है, रूटीन है, वो सारा हो गया है कंप्लीट। मैंने जो भी काम करना था वो कर लिया। और अब आ गए हैं ये, पहले आ गया था सामान, कन्हैया भी गया था बाइक लेके, उन्होंने फ़ोन कर दिया था कि आ जाओ सामान ले जाओ, क्योंकि एक बाइक पे सामान और अपने आप नहीं आया जाता। तो यहाँ कन्हैया सामान लेके आ गया है उनका, और फिर भैया इंदू और कृष्णा में आए हैं दूसरी बाइक पे। और देखिए बच्चों का क्या होता है, देखिए बिस्तर में से ही मैंने इनको बिठा दिया था और ये बिस्तर में से ही भागी आई है आवाज़ सुनते ही कि मम्मा का। देखो चाहे दूसरा कोई कितना भी कर लो, मैं मैं चाहे मेरे बच्चे हों या किसी के भी, फिर भी अपने जो पेरेंट्स होते हैं, अपने माँ बाप, वो अलग ही होता है उनका थोड़ा सा। तो यहाँ देखिए रूही पीयू दोनों, रूही पीयू क्या ईशू भी बिस्तर में से तीनों निकल के आ गई। और मैं इनको दूध दे के भी बिठा गई थी कि बेटे आराम से बैठ जाओ। तो यहाँ वही थोड़ा सा डिस्कस कर रहे हैं कि कैसे जाना है, किस टाइम प्रोग्राम है, तो वो सब हमारी बातें चल रही है। और अब देखिए ये है रात के बारह बजे का टाइम। ये आ गए थे उधर से साढ़े नौ बजे के लगभग, ले फिर आके लेट गए थे एक दो घंटे के लिए, आराम कर लिया था इन्होंने। और अब बारह बजे आराम तो खैर नींद तो आती नहीं, जब कहीं जाना हो बिल्कुल भी नींद नहीं आती। तो बस इसके पापा कह बोल भी रहे थे कि एक दो घंटा तुम सो जाओ, क्योंकि जब सफ़र करते हैं तो तब तो नींद नहीं आती, अब कर अब सो जाओ। तो बस फिर जब आए थे तो लेट गए थे एक दो घंटे के लिए। तो अब बजे हुए हैं बारह और बस जो ऑटो वाले भैया हैं उन्हें फ़ोन कर दिया भैया ने, तो वो आने लग रहे हैं। और यहाँ बस तैयारी हो गई है इनकी शुरू। और बच्चों को तो सुला दिया खैर, और रूही थोड़ी सी परेशान हो रही थी, वो कह रही थी कि मम्मा मुझे भी जाना आपके साथ, क्योंकि अभी छोटी है, इतनी बड़ी नहीं, तो थोड़ा सा मन सा तो होता ही है बच्चों को छोड़ के जाना, या फिर अभी छोटे बच्चे दूर नहीं रह पाते, कभी छोड़ते नहीं, इसलिए। तो यहाँ आ गया है ऑटो बाहर और वो ही अब बस ये जा रहे हैं। भगवान बस इनकी यात्रा शुभ करे, आप भी इनको खूब सारी विशेष देना कि इनकी यात्रा शुभ हो। तो बस अब सामान वगैरह रख लेते हैं और चलते हैं अपना। बैग वगैरह पैक तो इन्होंने कर ही रखे हैं अपने सारे, और अब बस बैग रख लेंगे।
इसे ढक लियो कंबल दूसरा भाई के ऊपर ठंड बहुत है। मैं तो चमक भी नहीं रहा इसमें तो कुछ भी <laughs> कुछ भी नहीं चमक। बाय, बेस्ट ऑफ लक। ठीक है। तो जी अब बज गए हैं बारह, बारह बज के पाँच मिनट हो गए और मैं निकल गए हैं। और बस ऑटो आया था अभी, ऑटो में गए हैं। और बस अब दो बजे उनकी ट्रेन है, दो बजे है ना पूरे, दो बजे ट्रेन है चंडीगढ़ से, सवा दो बजे। तो बारह बजे निकले, एक, एक सवा घंटा तो लग जाएगा जाते हुए वहाँ तक, आराम से जाएंगे। और बस देखते हैं जैसे जैसे आगे उनका प्रोसीजर होगा वो मैं सब आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। और बस उनकी यात्रा शुभ हो। अब वीडियो रोकती हूँ यहीं पर। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। तो फिर मिलते हैं एक और नई अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।